दोस्तों, मनुष्य का मन भी बड़ा चालाक होता है, वहाँ उसे उसके ही जाल में फंसा देता है। हर व्यक्ति के अंदर बहुत सारे अंधविश्वास होते हैं और ऐसा नहीं है कि हर अंधविश्वास गलत होता है। जैसे ही आप नशा करते हैं और नशा करके अपने आसपास की गंदगी का माहौल बनाए रखते हैं, इसका असर आपके जीवन पर पड़ता है, चाहे आप माने या ना माने। एक छोटी सी कहानी से मैं आपको यह समझाने का प्रयास करूंगी कि हमारा मन हमें कैसे हमारे ही अंधविश्वासों में बांधकर रख देता है। एक बार बुद्ध नदी के किनारे से गुजर रहे थे। सर्दियों का समय था। सभी लोग मार्ग पर मोटे-मोटे वस्त्र ओढ़कर चल रहे थे। तभी बुद्ध की नज़र एक व्यक्ति पर पड़ती है जो नदी के ठंडे पानी में डुबकी लगा रहा होता है। बुद्ध उस व्यक्ति को देखकर थोड़ा आश्चर्यचकित होते हैं, क्योंकि वह कांप भी रहा था और नहा भी रहा था। बुद्ध उस व्यक्ति से ठंड में डुबकी लगाने का कारण पूछते हैं। वह व्यक्ति बुद्ध को बताता है कि वह सुबह सुबह नदी में नहा धोकर पूजा के लिए जा रहा था, तभी उसका पैर एक मेंढक पर पड़ गया और वह अपवित्र हो गया। इसलिए वह फिर से पवित्र होने के लिए नदी में डुबकी लगा रहा है। बुद्ध उस व्यक्ति की बात सुनकर मुस्कुराते हैं और उससे पूछते हैं कि क्या तुम मुझे बता सकते हो कि वह मेंढक कहाँ रहता है? वह व्यक्ति कहता है कि पानी में महानुभाव। बुद्ध कहते हैं कि जब तुम इस पानी में डुबकी लगाने से पवित्र हो सकते हो तो वह मेंढक तो हमेशा से ही इस पानी में रहता है, तो वह पहले से ही पवित्र होगा। उसके छूने से तुम अपवित्र कैसे हो सकते हो? उस व्यक्ति को बुद्ध की बात समझ आती है और वह पानी के बाहर आ जाता है। बुद्ध उस कांपते हुए व्यक्ति को एक वस्त्र उड़ाते हैं और कहते हैं, अंधविश्वास किसी बात का मत करो जब तक कि वहाँ तुम्हारे खुद का अनुभव ना बन जाए। फिर बुद्ध कहते हैं कि मनुष्य अपने मन के कारण ही दुख पाता है और जो चीज़ें अपवित्र है उन्हें तो वह अपवित्र नहीं मानता, लेकिन जो चीज़ें पवित्र है उन्हें वो अपवित्र मानता है। जैसे कि लोग नशा करते हैं, व्यभिचार करते हैं और एक दूसरे से घृणा का भाव रखते हैं, लेकिन इन्हें वो अपवित्र नहीं मानते।
वो मानते हैं कि कोई जीव जो उनके जीवन में कोई भी प्रभाव नहीं डालता है, वह अपवित्र है। मनुष्य अंधविश्वासों में जीता है, जिसके कारण वो पूरे जीवन, वो पूरा जीवन जी नहीं पाता। वह व्यक्ति बुद्ध से पूछता है कि सबसे बड़ा अंधविश्वास क्या है? बुद्ध कहते हैं कि मनुष्य का सबसे बड़ा अंधविश्वास यह है कि उसे लगता है कि वह अपने मन के द्वारा ही अपने मन से मुक्त हो जाएगा, यानी अपने मन के द्वारा ही अपने जीवन के सभी दुखों से मुक्त हो जाएगा। तुम अपने चारों तरफ देखो, तुम पाओगे कि हर व्यक्ति अपने ही मन के जाल में उलझा हुआ है। कोई डर रहा है तो कोई उम्मीदों में जी रहा है और किसी को यह लगता है कि कल सुबह सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन वास्तविकता यह है कि जब तक मनुष्य अपने मन को नहीं समझेगा तब तक कुछ भी ठीक नहीं हो सकता और यही सत्य है। वह व्यक्ति बुद्ध से पूछता है कि मन को कैसे समझा जाता है। बुद्ध कहते हैं कि जागरूकता के द्वारा पूरे दिन में जब भी याद आए जागरूक होकर देखो कि तुम्हारा मन तुमसे क्या करवा रहा है। तुम्हारा मन बार बार तुम्हें भुलाने का प्रयास करेगा, लेकिन तुम्हें बार बार प्रयास करते रहना है। तुम्हें दिन में यह बार बार देखना है कि क्या तुम उसी रास्ते पर जा रहे हो जो तुम्हें वहाँ तक पहुँचाएगा जहाँ तुम जाना चाहते हो। और यही सूत्र है मन से मुक्त होने का।